पिछले तीन दिनों से जो है वन्चित बोजन अगाडी की तरफ से अनरव पाठीद उसके साथ साथ लक्षमन माने और अन्य कोई अन्य नेता कॉंग्रेस के कुछ नेताओं से बाचीत चली थी कि जिनका आगरत था कि समझोता हो जाए कॉंग्रेस को जो है वो एक नया फॉर्मिला हमारी तरफ से बंचित बोजन अगाडी की तरफ से पेश किया गया जिसमें ये कहा कि 22 उमेदवार जो है वो हम लोग ने अनौन्स किये है जिसको हम लोग आज विड्रॉन नहीं कर सकते हैं लेकिन 22 उमेदवारों में से अगर कॉंग्रेस 22 के 22 भी देती है या इन में से कुछ भी कॉंग्रेस लेने के लिए तयार है कॉंग्रेस पार्टी उनको अगर ए बी फॉर्म और सिंबल देने के लिए तयार है तो हमारी हरकत नहीं है और यूती चलनी चीए ऐसा हम लोग ने कहा लेकिन कॉंग्रेस ने उमेदवारी स्विकार में से इनकार कर दिया है और ये कहते हों इनकार किया है कि ये हमारी बिरादरी की नहीं है Congress Party को हमने ये समझाने की कोशिश की कि जिस तरह से Democracy की Socialization होना जरूरी है उसी मताबिक हम लोग ने ये उमेदवारी दी है ये किसी पारिवारिक नहीं है ये पारिवारिक सत्ता से सम्मद इतनी आम इंसाने आम वेक्ति है और इनकी अपनी एक हैसियत जो है वो मदार संग में है, समाज में है और बोटर में भी है लेकिन कॉंग्रेस पारिटी इसको मानने के लिए त्यार नहीं है और इसलिए मैं समझता हूँ कि हम लोग ने जो 26 सीटे बाकी है उस पर निरने लेने का फैसला कर दिया है चौदा तारीक तक मेरा दोरा विदर्ब में है उसके बाद बंबी जा रहा हूँ और पंदा तारीक को जो है सबी मिलके जो है हमारी 26 सीटों की जो आखरी लिस्ट है उसको भी हम लोग जाहिर करें